Munawar Faruqui. Lockup season one से चमचमाती हुई trophy लेकर आया मुनव्वर फारूकी और उसके बाद मुनव्वर फारूकी ने जीत लिया बिग बॉस सीजन सत्रह। चारों तरफ मुनव्वर मुनव्वर मुनव्वर, लेकिन अभी वो कर रहा है एक और बड़े reality show की तैयारी। आखिरकार कौन सा reality show है वो? चलिए इस वीडियो में आपको बताता हूं कि कैसे इस चौदहवें सीजन में मुनव्वर फारूकी मचाएगा बवाल धमाल। उम्मीद तो की जा रही है, अब let's see क्या होता है, बात करते हैं। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, सब्सक्राइब जरूर करें। मैं राहुल भोज, सारी बातें आप लोगों के लिए खुल के बताता हूं। अब मुनव्वर फारूकी की अगर बात करें तो मुनव्वर फारूकी ने बिग बॉस की चमचमाती trophy तो जीत ली भैया, लेकिन उसके बाद मुनव्वर फारूकी की म्यूजिक वीडियो से लेकर गांजा कंट्रोवर्सी से लेकर तमाम सारी चीजें सामने आ गई। रिसेंटली मुनव्वर को मुंबई पुलिस ने डिटेन भी किया था, जहां पे वो आ, उसकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव थी कि उसने जो है ये जो अपना हुक्का वुक्का होता है उसमें जो सारी चीजें डालते हैं वो सबका सेवन किया था। वो ठीक है, दफा वफा कर दिया मामला, मुनव्वर को बेल मिल गई उस मामले से। लेकिन अब अगर बात की जाए दोस्तों तो कलर्स का एक और बड़ा reality show है जिसका चौदहवां सीजन आने वाला है। मैं और कोई नहीं, मैं बात कर रहा हूं none other than Rohit Shetty के खतरों के खिलाड़ी की, जिसके लिए मुनव्वर का नाम पहले भी सामने आया था। मुनव्वर की टिकट विकेट सब कर दी थी, लेकिन मुनव्वर को वीजा इशू हो गया था, क्योंकि उसने, हम सबको पता है कि कैसे जो है अपने स्टैंड अप कॉमेडी शो में जो है देवी देवताओं का मजाक बनाया था, जिसके लिए उसको जो है जेल भी हुई थी। और अभी अगर बात की जाए दोस्तों तो मुनव्वर का ये जो मुकदमा और ये जो सारी चीजें हैं वो नॉर्मल सॉर्ट आउट भी हुई है कहीं ना कहीं, जिसके लिए मुनव्वर को एक बहुत बड़ी राहत मिल सकती है। मुनव्वर जो है वो <clears throat> बाहर जाके, देश से बाहर जाके काम भी कर सकता है, ऐसा लग रहा है। और <clears throat> माफी चाहूंगा, और इसी वजह से खतरों के खिलाड़ी के लिए मुनव्वर का नाम सामने आ रहा है। जागरण की रिपोर्ट आई है बाकायदा कि मुनव्वर कंफर्म सदस्य बन गया है और वो खतरों के खिलाड़ी में जाएगा ही जाएगा। भाई अगर मुनव्वर फारूकी जाएगा देखी जाएगी कि भाई स्टंट कैसा करेगा बंदा, क्योंकि मुनव्वर को हम देखना चाहते हैं। स्टंट के मामले में मुनव्वर को कहा जाता था कि ये फुद्दू है, कुछ नहीं कर पाता है, लेकिन अब अगर मौका मिला मुनव्वर का तो वो करके दिखाएगा। तो ये कहीं ना कहीं लोगों के लिए एक you know एक मस्त शॉकिंग बात भी होगी कि वाह यार मुनव्वर तो जबरदस्त स्टंट भी कर सकता है। आपको क्या है कहना, कमेंट करके जरूर बताइएगा। बने रहे चैनल के साथ, देखते रहें Telly Khazana. Bye bye.